आज भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन है। पहली बार ओलंपिक में 100 वर्षों में एथलेटिक्स में भारत ने गोल्ड मेडल जीता है। नीरज चोपड़ा जिन्होंने भारत के लिए उपलब्धि हासिल की है, मैं प्रदेश के नागरिकों की ओर से, प्रदेश की जनता की ओर से उनका हृदय से अभिनंदन करता हूं, उन्हें बधाई देता हूं। साथ साथ फ्री स्टाइल कुश्ती में बजरंग पूनिया को आज कांस्य पदक टोक्यो ओलंपिक में प्राप्त हुआ है, उन्हें भी मैं हृदय से बधाई देता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं। ओलंपिक के इतिहास में भारत ने अब तक के सर्वाधिक पदक टोक्यो ओलंपिक में जीते हैं। इसमें एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य पदक की उपलब्धि अब तक भारत को हासिल हुई है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी की खेलो इंडिया खेलो की नीति के तहत खेलों के प्रति जो एक प्रोत्साहन देश के अंदर प्रारंभ हुआ, आज उसके सार्थक परिणाम ओलंपिक में, एशियाड में, कॉमनवेल्थ गेम्स में और अनेक अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धाओं में देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार ओलंपिक में प्रतिभाग करने वाले अपने सभी खिलाड़ियों का, देश के लिए पदक प्राप्त करने वाले इन सभी प्रतिभाओं का हृदय से अभिनंदन करती है, बधाई देती है। और उन सभी, यानी प्रदेश के हमारे दस खिलाड़ी ओलंपिक में भाग ले, प्रतिभाग किए हैं। साथ साथ जिन सात खिलाड़ियों ने और टीम ने यह सम्मान देश के लिए हासिल किया है, इन सभी के सम्मान के लिए हम राज्य के अंदर भी एक समारोह आयोजित करने जा रहे हैं। मुझे प्रसन्नता होगी अपने देश के लिए खेलने वाले इन सभी खिलाड़ियों के लिए और ख़ासतौर पर पुरुष और महिला हॉकी की पूरी टीम को प्रदेश सरकार अपने इन सभी खिलाड़ियों के साथ आमंत्रित करेगी, उनका अभिनंदन करेगी, उनका स्वागत करेगी और प्रदेश सरकार की तरफ से उन्हें सम्मानित भी करेगी।